हाई फ्रेंड्स कैसे हैं आप सभी मैं हूँ हर्बिर सिंग स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 ओफिसियल में अगर आप इस चैनल पर नए है और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए साथ म बैल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आपको टाइम टू टाइम हमारी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे हैं तो सातियों आए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे DSSB के अंदर IU सीमा में बदलाव चाहते हैं candidates इसके बा कर एक question दिया था कि ear के साथ A N में से क्या आएगा मतलब article कौन सा आएगा year जो साल वाला होता है उसके साथ क्या आएगा तो मैं आपको बता देता हूँ year के साथ आएगा a, a year, हलाकि जो इसका pronunciation है, actual जो pronunciation है, वो year नहीं होता, वो होता है year, year, अगर year pronunciation होगा, तो उसके साथ n आएगा, मैं आपको बता दू, लेकिन actual में year इसका pronunciation नहीं है, इसका pronunciation है year, यह से start होता है year, जिसे होता है यार, year, तो इस वज़े से यहाँ पे क्या आता ह इसके बाद साथियों जो आज का question है आपके लिए, भूटान की राजधानी क्या है, बहुत simple सा question है, भूटान की राजधानी क्या है, तो कल मैंने एक video upload करी थी, कि बड़ी खबर, MCD PRT से जुड़ी बड़ी खबर, जल्दोगी joining, 704 candidates है, pending list, उनकी जो pending list आए थी, तो साथि इस पर मैं आपको बताना चाहता हूँ, इस पर groups में कुछ ऐसी बाते चल रही थी, कुछ ऐसे senior teachers थे, जो क्या बोल रहे हैं, मैं आपको पढ़ के बता देता हूँ, तो इन्होंने क्या बोला है, ये YouTube वाले पैसे कमाने के लिए लोगों के साथ मजाग बना रखा है, ये selected के अगेंस्ट वीडियो डालने से डरते हैं, क्योंकि वो इनकी वीडियो को डिसलाइक करते हैं, जिस से इनके पैसे नहीं मिलते और YouTube भी इनकी वीडियो को प्रमोट नहीं करता है, एक बार सभी इस वीडियो को डिसलाइक करो, बटन को स्लेक्ट करके, तो साथियों ये, तो ऐसे किसी को target बनाना बहुत गलत बात है, आप news देखो, पसंद आए, ठीक है नहीं आए तो ना देखो, लेकिन इतना गलत होता है कि यार कोई बंदा काम कर रहा है और उसे फिर ऐसे target बनाए जाए, अगर आपको लगता है तो आप personally बात करें, क्योंकि मेरा ऐसा वो नहीं आप personally advise देंगे, मैं बिलकुल वो बात मालूँगा, क्योंकि मैं आपको बताओ, कुछ टाइम पहले एक मैम थी, उन्होंने मुझे कुछ बात बताई, मुझे लगा कि हाँ यार ये genuine तरीके से सही बता रहे हैं, तो वो चीज मैंने follow की, अब ये लोग क्या कर रहे हैं कि ऐस कुछ जानकार भी है, और अब क्या कहें, ठीक है देखो जैसा जो सोचता है, अब इस से जादा हम क्या कह सकते हैं, लेकिन बहुत दुख होता है देखके, लेकिन साथ ये बात बताना चाहता हूं, कि कोई भी काम like और dislike के लिए नहीं होता, कुछ काम ऐसे होते हैं, जो अप और रही बात ये, ये सिर्फ मैंने अपडेट दिये, मैं किसी के सने किसी के पक्स में हूँ, या किसी के विपक्स में हूँ, जो मुझे अपडेट मिलती है, मैं वो अपडेट देता हूँ, अब आप लोग उसे किस तरीके से लेते हो, अब जो non selected है, मैं देखो नाम नहीं ले रहा किसी का, वो क्या सोच रहे हैं, वो सोच रहे हैं कि सर हमारे साथ रहके हमारा ही समर्थन करें, कुछ selected है, वो क्या चाहते हैं कि हमारे बारे में ही वीडियो बनाए, अरे मैं कोई कटपुत ली हूँ आप लोगों की, एक बात बताईए, जो मुझे लगेगा मैं सिर की जा रही है, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था, कुछ step लिए भी गए थे, और इसके बाद मैंने आपको बताया भी था, नहीं बताया तो एक बार दुबारा बता देता हूँ, कि काफी साथियों ने इसके regarding RTI भी लगाई थी, इसके बाद केजरिवाल जी को letter भी ल अगा हुआ है, इस वज़े से meeting नहीं हो पाएगी, तो अभी हम क्या कर सकते हैं, जो असोग अगरवाल सर है, उनसे हम meeting कर सकते हैं, और वो बहुत अच्छा हमारे लिए कुछ कर सकते हैं, तो जिन साथियों को लगता है कि I.O.C. में बदलाव होना चाहिए, लेकिन पहले भ पड़ेगा, अपने जो भी साथियों उनको आगे लेके आना पड़ेगा, और ये ऐसे नहीं एक दिन का काम है, ये काफी दिन का काम है, और इसमें आपको लगतार लगना पड़ेगा, तो साथियों अगर आप बदलाव चाहते हैं, तो description box में group का link है, आप वो join करें पहले और इसके बाद, वहाँ पर मैं देखूंगा कि कोई एक बंदा जो lead कर सके, तो आप लोग में से एक कोई ऐसा होगा जो lead कर सके, फिर मैं आपको बता दूँगा, असोक अगरवाल जी से आप बात करें, meeting करें वहाँ जाके, अपनी बाते रखें, और ऐसे ही कुछ हो सकता है हला कि cases चले हुए हैं, और case से भी बहुत अच्छा result अगर निकल के आता है, तो उससे भी आपको help मिल जाएगी, तो आप वो चीजे रखें, आप वहाँ मांगे रखें, क्योंकि घर बैठें, आप लोग क्या सोचतें, क्या सोचतें कि हमें घर से बाहर निकलना ना पड़े और कोई भी चीज हमारे लिए हो जाए, तो हर किसी के पास काम होता है, हर किसी के कुछ न कुछ excuse बन सकते हैं, genuine excuse भी बन सकते हैं, लेकिन उन excuse से काम नहीं चलेगा, क्योंकि ये लड़ाई आप लोगों की है, हम help कर सकतें इसमें, तो साथियों आप अगर चाहते हैं, really गलत बोलता हूं, तो आप personally बताएं, क्योंकि ये चीजे बहुत गलत होती हैं, कि आप सिक्सक होकर एक बंदे को target कर रहे हैं, मतलों कितनी गलत बात लगती हैं, मैं सब्दों में नहीं बता सकता कि कितना hurt होता है, कि एक बंदा कोई चीज मेहनत कर रहा और उस मेहनत पे ऐस टारगेट किया जाए किसी को, तो बहुत दुख होता है, तो ये चीजे मुझे नहीं लगती कि कहीं न कहीं सही हैं, और आप लोग भी बताएं कि क्या ये चीजे सही हैं, तो साथियों goodbye, take care, thank you, jahind, one day, matram.